हेलो एवरीवन, सो आज NCERT Exemplar सीरीज में हम डिस्कस करेंगे kinetic theory of gases. और इसको डिस्कस करने से पहले, अ, फटाफट आप लोग, अ, Telegram Channel ज्वाइन कर लें, anandmani dot com website को बुकमार्क कर लें, और ये, अ, Instagram, अ, पेज है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको रेगुलर नोट्स मिलते रहेंगे, डेली प्रैक्टिस शीट्स मिलती रहेगी जिसमें बहुत ही अच्छे, अ, क्वेश्चंस होते हैं। आपको क्लास अपडेट, कोई भी न्यूज़ है उसकी अपडेट मिल जाएगी, MIND MAPS मिल जाएंगे। ऑलराइट, तो ये बेसिकली पूरा आपका एक वन स्टॉप सोल्यूशन हो गया जेई, अ, आपकी प्रिपरेशन के लिए। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं kinetic theory of gases. So पहला सवाल, a cubic vessel with faces horizontal plus vertical contains an ideal gas at NTP. The vessel is being carried by a rocket which is moving at a speed of 500 meter per second in vertical direction. The pressure of the gas inside the vessel is observed by us on the ground. तो पहली चीज़ तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है कि अगर रॉकेट ऊपर जा रहा है और रॉकेट के अंदर कंटेनर है, कंटेनर के अंदर गैस है, राइट? तो कंटेनर के एज अ होल मोशन से, कंटेनर के मोशन से जो रिलेटिव मोशन है या रिलेटिव वेलोसिटी है मॉलिक्यूल और वेसल के वॉल्स के बीच में, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा, राइट? तो अगर there is no change in relative motion और relative velocity between gas molecules and walls, right, तो प्रेशर तो उतना ही रहने वाला है, राइट? तो प्रेशर में कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे। तो अगर हम ऑप्शंस को देखें, ऑप्शंस को देखें जाएं तो remains the same because, uh, this is, uh, ये नहीं होगा। बी ऑप्शन है remains the same because motion of the vessel as a whole does not affect the relative motion of the gas molecules and the walls. Basically आप अगर देखेंगे, अगर मैं ये वेसल ले लेता हूँ, राइट, अगर वेसल को मैं ऊपर भी मूव करा देता हूँ कुछ वेलोसिटी we से जो कि कांस्टेंट है, राइट, तो यहाँ पे एक मॉलिक्यूल है जो कि कुछ, अ, वी आर एम एस से जा रहा होगा, राइट। तो इस वॉल और इस मॉलिक्यूल के बीच में जो रिलेटिव वेलोसिटी है ना, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, राइट। तो as long as there is no change in relative velocity of molecule with respect to walls, तो प्रेशर तो उतना ही रहने वाला है, राइट। तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका बी हो जाएगा। ऑलराइट, अब चूंकि ये, अ, सिंगल करेक्ट क्वेश्चन है, राइट, तो इसमें एक ही ऑप्शन होगा, तो बाकी के ऑप्शंस अगर आप नहीं भी देखेंगे तो चलेगा। ऑलराइट, सो, uh, ये है आपका question number 1। All right, so, uh, question number 2, 1 mole of an ideal gas is contained in a cubical volume V, A B C D E F G H at 300 Kelvin. One face of the cube E F G H is made up of a material which totally absorbs any gas molecule incident on it at any given time. तो ऑप्शंस एक बार पढ़ लेते हैं। तो बेसिकली इन्होंने क्या किया है, ई एफ जी एच वाला जो फेस है ना उसको एक ऐसे मटेरियल से बनाया है जिस पे जब मॉलिक्यूल हिट करेगा तो वो एब्जॉर्ब हो जाएगा, राइट। बाकी के वॉल्स जो हैं वहाँ पे तो इलास्टिक कॉलिजन होगा, मॉलिक्यूल आएगा जिस स्पीड से आएगा उसी स्पीड से वापस लौट जाएगा। बट यहाँ पे ई एफ जी एच एक ऐसी सरफेस है जहाँ पे मॉलिक्यूल आएगा और एब्जॉर्ब हो जाएगा, वापस नहीं जाएगा, राइट। तो यहाँ पे ए ऑप्शन है the pressure on E F G H would be zero, definitely no, क्योंकि जब पार्टिकल या मॉलिक्यूल हिट करेगा सरफेस को, ई एफ जी एच को, तो कुछ ना कुछ मोमेंटम लेके आएगा, राइट। तो यहाँ पे मोमेंटम चेंज होगा और अगर मोमेंटम चेंज हुआ तो कुछ ना कुछ फोर्स लगेगा दोनों में आपस में, मॉलिक्यूल और सरफेस में, और अगर फोर्स लगेगा तो प्रेशर क्रिएट होगा। तो आपका ए ऑप्शन गलत है। The pressure on all the faces will be equal, ये भी गलत है, क्योंकि बाकी के जो सरफेसेस है वहाँ पे इलास्टिक कॉलिजन हो रहा है और ई एफ जी एच वाला सरफेस पे पार्टिकल एब्जॉर्ब हो रहा है, मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब हो रहा है, राइट। तो जो मोमेंटम ट्रांसफर है बिटवीन द वॉल्स वो डिफरेंट है ई एफ जी एच पे एज कंपेयर टू बाकी की वॉल्स पे, राइट। अब वो मोमेंटम ट्रांसफर कितना हो रहा है, अगर मैं देखूं बाकी की सरफेस पर अगर इलास्टिक कॉलिजन हो रहा है, राइट, तो, तो जब इलास्टिक कॉलिजन होता है, राइट, जब इलास्टिक कॉलिजन होता है तो जो मोमेंटम ट्रांसफर हो रहा है that is two M V. तो चेंज इन मोमेंटम, अगर किसी मॉलिक्यूल की बात करें, वो जब इलास्टिक कॉलिजन करता है किसी वॉल से, राइट, तो उस मॉलिक्यूल का जो मोमेंटम चेंज है that is two M V, right. और हमें पता है जो भी फोर्स लगेगा उस मॉलिक्यूल को that is directly proportional to two M V, right. और जितना फोर्स मॉलिक्यूल को लगा है उतना ही फोर्स आपकी वॉल को लगेगा, तो वॉल को भी इनडायरेक्टली इतना ही फोर्स लगा है एक मॉलिक्यूल के द्वारा, राइट। और हमें पता है pressure is force divided by area, alright. ये तो हो गया इलास्टिक कॉलिजन की बात। अगर हम ई एफ जी एच वाली सरफेस की बात करें तो यहाँ पे तो मॉलिक्यूल आया और एब्जॉर्ब हो गया, राइट। तो ई एफ जी एच सरफेस की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूल का मोमेंटम चेंज हुआ है वो हुआ है एम वी, राइट। तो जो भी फोर्स लगेगा आपस में वो होगा एम वी के प्रोपोर्शनल, राइट। यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं।
तो प्रेशर आपको पता है फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, राइट। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस पे जाएंगे, ऑप्शंस पे जाएंगे तो डी ऑप्शंस, डी ऑप्शन बिल्कुल परफेक्टली फिट बैठता है। The pressure on E F G H would be half that on A B C D, क्योंकि फोर्स अगर हाफ हो गया है, राइट, तो प्रेशर भी क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। ऑलराइट, सो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी। अब चूंकि ये सिंगल करेक्ट है तो D option is correct, right. तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर टू। Question number three, Boyle's law is applicable for N. अब देखो बॉयल्स लॉ क्या होता है, बॉयल्स लॉ होता है P V is equal to constant, right. यहाँ पे क्या होता है, टेम्परेचर आपका कांस्टेंट होता है, राइट, यही है बॉयल्स लॉ। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे प्रोसेसेस, एडियाबैटिक प्रोसेस में no heat exchange, right. Isobaric में क्या होता है, प्रेशर आपका कांस्टेंट होता है। आइसोकॉरिक में आपका वॉल्यूम कांस्टेंट होता है और आइसोथर्मल में आपका टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। तो टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो आप यहाँ पे बॉयल्स लॉ अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी, आइसोथर्मल प्रोसेस। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो question number four, a cylinder, a cylinder, a cylinder containing an ideal gas is in vertical position and has a posi-, piston of mass capital M that is able to move up or down without friction if the temperature is increased. तो बेसिकली यहाँ पे आपको एक सिलेंडर दिखाई दे रहा होगा जिसमें हमने पिस्टन लगाया है जिसका मास है m, और फिर हमने क्या कर दिया, इस सिलेंडर का टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया। तो हमें बस वही डिस्कस करना है कि क्या होगा, प्रेशर और वॉल्यूम में क्या क्या होगा, कौन कौन चेंज होगा और कौन चेंज नहीं होगा। तो सबसे पहली चीज़, अगर मैं प्रेशर को डिस्कस करूँ, राइट, तो किसी भी इंस्टेंट पे अगर मैं इस पिस्टन का फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूँ, राइट, ये पिस्टन है, पिस्टन का मैंने फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, तो मान लो बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो एटमॉस्फेयर के कारण जो इसको फोर्स लगेगा that is P naught into A, right. और गैस का प्रेशर मैं मान लेता हूँ पी, तो उसके कारण जो फोर्स लगेगा वो हो गया पी इंटू ए। और पिस्टन का मास हमें गिवन है एम, तो इस पे जो वेट लगेगा that is M G, right. तो यहाँ पे किसी भी इंस्टेंट पे अगर piston is moving very slowly, अगर मैं अजम्पशन लेता हूँ कि piston is moving very slowly, अगर नहीं भी गिवन है तो बाय डिफॉल्ट हम अजम्पशन लेते हैं कि piston is moving very slowly. और अगर पिस्टन बहुत स्लोली मूव कर रहा है तो पिस्टन का जो एक्सेलरेशन है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो है, और अगर एक्सेलरेशन ऑलमोस्ट ज़ीरो है तो हम फोर्सेस बैलेंस कर सकते हैं, राइट। तो प्रेशर ऑफ गैस किसी भी इंस्टेंट पर अगर लिखें तो that is P naught plus M G by A, all right.
अब यहाँ पे अगर टेम्परेचर मैंने इंक्रीज किया है, राइट, तो यहाँ पे प्रेशर जो है गैस का वो तो ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, नियरली कांस्टेंट है, राइट। तो according to P V is equal to N R T, अगर मैं टेम्परेचर को इंक्रीज करता हूँ, प्रेशर ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, तो वॉल्यूम को भी इंक्रीज होना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे वॉल्यूम चेंज होगा, ऑलराइट। तो आंसर सी होगा यहाँ पे, V will change but not P, तो आंसर सी। बट यहाँ पे एक मैंने एक बड़ा अजम्पशन लिया है, मैंने एज्यूम किया है कि, अ, जो पिस्टन है वो वेरी स्लोली मूव कर रहा है, ये अजम्पशन मुझे लेना पड़ा इस क्वेश्चन, जो कि गिवन नहीं है। तो अगर वो अजम्पशन मैं लेता हूँ तो आपका आंसर सी हो जाएगा। ऑलराइट, सो ये है आपका question number 4। Alright, question number 5, uh, volume versus temperature graphs for a given mass of an ideal gas are shown in figure at two different values of constant pressure. What can be inferred about relation between P1 and P2? So all right, आपको volume versus temperature graph दिया हुआ है, राइट? तो एक बार, uh, आइडियल गैस इक्वेशन पे फोकस करें तो PV is equal to nRT आपका आइडियल गैस इक्वेशन होता है, राइट? यहाँ पे V divided by T कर देता हूँ तो वो आ जाएगा N R by P। अब V divided by T क्या है, ये आप बोल सकते हैं स्लोप है, राइट। जो स्ट्रेट लाइंस गिवन है आपको, उनका अगर स्लोप मुझे निकालना है तो वो स्लोप आपका आएगा एन आर बाई पी करके, राइट। अब एन और आर तो कांस्टेंट है, तो slope is inversely proportional to P, right. तो जिस स्ट्रेट लाइन का स्लोप ज़्यादा है उसका प्रेशर कम होगा, और जिसका स्लोप कम है उसका प्रेशर ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे आप देखें ये थीटा वन है और ये एंगल थीटा टू है, तो स्लोप जो है ना पी वन लाइन का कम है तो प्रेशर ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि P one is more than P two, all right. तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ए, ये आपका करेक्ट आंसर है। तो ये है question number 5। Alright, question number 6 is 1 mole of H2 gas is contained in a box of volume 1 meter cube at T equal to 300 Kelvin. The gas is heated to a temperature of, uh, 3000 Kelvin and the gas gets converted to a gas of hydrogen atoms. The final pressure would be considering all gases to be ideal. तो आइडियल गैस हम मान सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली एक हाइड्रोजन गैस थी H2, जब उसको हमने हीट किया 3000 केल्विन तक तो वो हाइड्रोजन गैस ब्रेक हो गई हाइड्रोजन एटम्स में और हाइड्रोजन एटम गैस बन गई, राइट। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो मान लो इनिशियली एन वन मोल्स थे जो कि अपने को गिवन है 1, राइट, 1 मोल गिवन है। उसके बाद Let's assume initial pressure is P1 and initial temperature आपको ऑलरेडी गिवन है 300 केल्विन, राइट। अब इसको हमने हीटअप किया, राइट, तो अब क्या हो जाएगा, फाइनल टेम्परेचर आपको गिवन है, फाइनल टेम्परेचर आपको गिवन है 3000 केल्विन। फाइनल प्रेशर मैं अज्यूम कर लेता हूँ P2। What about N2, moles क्या हो जाएंगे? अब चूंकि पहले हाइड्रोजन गैस थी, एक हाइड्रोजन गैस ब्रेक होके हाइड्रोजन एटम्स बन गए, राइट। तो अगर नंबर ऑफ मोल्स इनिशियली 1 थे तो अब नंबर ऑफ मोल्स डबल हो जाएंगे, राइट, क्योंकि H2 जो है ब्रेक हो गया 2H में, राइट। तो नंबर ऑफ मोल्स भी क्या हो जाएंगे, डबल, तो नंबर ऑफ मोल्स हो गया 2। तो यहाँ पे मैं P V is equal to N R T लगा देता हूँ, राइट। तो यहाँ पे हो गया P1 into वॉल्यूम तो चेंज होगा ही नहीं क्योंकि कंटेनर है, फिक्स है उसका वॉल्यूम तो, राइट। तो V1 is equal to N one R T आपको गिवन है 300 इनिशियली, राइट। ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन हो गई। फिर फाइनली क्या हो जाएगा, P2 प्रेशर हो गया, वॉल्यूम V1 ही रहने वाला है, नॉर्मल एंड मोल्स जो हैं इनिशियली आपके 1 थे, अब मोल्स हो गए twice into R into temperature हो गया 3000 केल्विन, ऑलराइट। तो यहाँ पे आपको फाइनल प्रेशर निकालना है, राइट। तो फाइनल प्रेशर के बारे में आपको बताना है, राइट। तो अब यहाँ पे क्या करते हैं, इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से डिवाइड कर देते हैं, राइट। तो P2 by P1 is equal to आ जाएगा 2 into 3000 divided by 300 which is 20, right. तो यहाँ पे जो फाइनल प्रेशर है वो क्या हो गया, 20 times the initial pressure. So final pressure is 20 times initial pressure. तो यहाँ से आप ऑप्शंस में देखेंगे तो डी ऑप्शन आपका एब्सोल्युटली करेक्ट है, ऑलराइट। सो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 6। आई होप, uh, आपको समझ में आया होगा। Question number 7, a vessel of volume V contains a mixture of 1 mole of hydrogen and 1 mole of oxygen, both considered as ideal. With M1, F1V D, dV denote the fraction of molecules with the speed between V and V plus dV, with F2V dV similarly for oxygen. तो बेसिकली डेटा जो क्वेश्चन है इसको देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व की बात कर रहे हैं, राइट। उसी में हम बोलते हैं कि V से V प्लस dV में कितने मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, राइट। उसी का एक कर्व, एक डिस्ट्रीब्यूशन कर्व मैक्सवेल ने बनाया था जिसे हम मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ बोलते हैं या कर्व बोलते हैं, राइट। तो उसमें आपने अगर पढ़ा होगा अच्छे से तो उसमें एक चीज़ आपने नोट की होगी कि जो, जो स्पीड का डिस्ट्रीब्यूशन कर्व मैक्सवेल ने बनाया है मॉलिक्यूल्स का, राइट, वो बेसिकली डिपेंड करता है मास ऑफ gas, right. तो यहाँ पे जो दो गैसेस गिवन है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, उन दोनों के मास में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, राइट। तो अगर उन दोनों के मास में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है तो जो उनका कर्व बनेगा स्पीड डिस्ट्रीब्यूशन का, राइट, वो भी बहुत ज़्यादा डिफरेंट होगा। तो अगर वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होगा तो आप ऑप्शन बी को देखिए, F one V and F two V will obey Maxwell distribution law, yes but separately. दोनों सेपरेटली मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ को फॉलो करेंगे, ऑलराइट। तो आंसर बी यहाँ पे आपका हो जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, बिल्कुल थियोरेटिकल क्वेश्चन था। Alright, question number eight, an inflated rubber balloon contains one mole of an ideal gas, has the pressure P, volume V and temperature T. If the temperature rises to 1.1 times of T and volume is increased to 1.05 V, then the final pressure will be. तो बेसिकली यहाँ पे फाइनल प्रेशर फाइंड करना है और आइडियल गैस है। सो लेट्स अज्यूम कि initial pressure is P1. Uh, let's assume, uh, that initial pressure जो कि गिवन है actually P, volume is V and temperature is T. अब हमने क्या कर दिया, वॉल्यूम और टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया, तो प्रेशर भी ऑब्वियसली चेंज होगा। तो मान लो final pressure is P dash और वॉल्यूम आपका हो चुका है 1.05 टाइम्स V एंड टेम्परेचर आपका हो जाएगा 1.1 टाइम्स T, राइट। तो यहाँ पे हम P V is equal to N R T लगा सकते हैं इजीली, राइट। यहाँ पे लिखे हैं तो P V is equal to number of moles आपको गिवन है वन, तो उसको वन ले लेते हैं इंटू आर इंटू टी, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई आपकी, राइट। सिमिलरली यहाँ पे हम लिखेंगे P dash into one point zero five V is equal to moles remains the same, R into one point five one into T. ये आपकी इक्वेशन वन, इक्वेशन टू। तो आपको अगर पी डैश चाहिए, राइट, फाइनल प्रेशर चाहिए in terms of initial pressure, तो आप इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड कर दें, राइट। तो यहाँ आ जाएगा P dash one point zero five divided by P is equal to one point one divided by one, right. तो यहाँ से आपका जो पी डैश आ जाता है वो आ जाता है one point one one point zero five multiply with P. इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये कुछ नियरली, अ, आता है वन पॉइंट ज़ीरो फाइव पी। तो यहाँ पे ऑप्शंस पर अगर फोकस करें, राइट, तो, अ, वन पॉइंट वन पी गलत है, ये गलत है, less than P is also गलत, between P and one point one P, one P, right, ये पी है। तो answer D is absolutely correct, alright. तो ये आपका क्वेश्चन, uh, कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर एट।
Question number 9, A B C D E F G H is a hollow cube made of an insulator. Face A B C D has positive charge on it. All right, so A B C D पे positive charge दे दिया है inside the cube. We have ionized hydrogen. Okay, the usual kinetic theory express theory of expression for pressure, क्या वो वैलिड होगा? तो बेसिकली यहाँ पे अगर देखें तो एक सरफेस पे हमने पॉजिटिव चार्ज दिया हुआ है और यहाँ पे हाइड्रोजन के आयंस हमने लिए हुए हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, जितने भी हाइड्रोजन आयंस हैं उनको एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा। तो जब हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पढ़ी थी तो मॉलिक्यूल्स पे कोई फोर्स नहीं था, केवल कॉलिजन के कारण जो भी फोर्स लगा था वो लगा था, राइट। बट यहाँ पे एक एक्स्ट्रा फोर्स आ गया है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो क्या kinetic theory of expression valid रहेगा? डेफिनेटली नो, क्योंकि एक एक्स्ट्रा फोर्स आ गया, राइट। यहाँ पे जो भी अजम्पशन हमने लिए थे बहुत सारे, वो सब यहाँ पे इनवैलिड हो जाएंगे। तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस हम यहाँ नहीं लगा सकते, राइट। तो यहाँ पे एक ऑप्शन हमारा हो गया will not be valid since the ions would experience forces, right, other than due to collision with the walls. तो एक ऑप्शन भी हो गया करेक्ट, राइट। फिर इसमें एक और ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, will not be valid because isotropy is also lost. Basically isotropy का मतलब होता है, जब हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पढ़ी थी तो हमने ये देखा था कि जो जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो रैंडम मोशन कर रहे हैं, राइट। तो किसी भी मॉलिक्यूल की बात करें तो किसी भी डायरेक्शन में उस मॉलिक्यूल के जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो सेम है, राइट। बट यहाँ पे वैसा नहीं है, क्योंकि अब चूंकि एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगने लगा है तो बहुत सारे मॉलिक्यूल, बहुत सारे आयंस हैं जो किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही जाएंगे, राइट। तो उन मॉलिक्यूल्स की अगर मैं बात करूं तो उनकी प्रोबेबिलिटी हर डायरेक्शन में जाने की सेम नहीं है, राइट। तो यहाँ पे आइसोट्रॉपी क्या हो गई, लॉस्ट हो गई। तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन डी भी करेक्ट होगा, ऑलराइट। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 9। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Okay, question number 10, diatomic molecules like hydrogen have energies due to both translational as well as rotational motion. From the equation in kinetic theory, PV is equal to 2 by 3 E. E is, तो बेसिकली E के बारे में बताना कि E क्या चीज़ है, राइट। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम इस इक्वेशन को देखें तो PV is equal to 2 by 3 E आपको गिवन है, राइट। तो यहाँ से मैं इसको लिख सकता हूँ E is equal to 3 by 2 PV, ठीक है। यहाँ तक हम आ गए। अब हम एक चीज़ याद करते हैं कि जो टोटल एनर्जी हमने सीखी थी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में, वो क्या सीखा था? E is equal to 3 by 2, sorry my mistake, E is equal to F by 2 N R T, right. ये हमने इक्वेशन डिराइव की थी।
जब हमने डिग्रीज ऑफ फ्रीडम पढ़ा था, राइट। यहाँ पे एफ है डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, राइट। तो अगर डायटोमिक मॉलिक्यूल की बात करेंगे, डायटोमिक मॉलिक्यूल का जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो होता है फाइव। इसमें थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है ट्रांसलेशनल मोशन के कारण और टू डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है बिकॉज ऑफ रोटेशनल मोशन के कारण। तो अब यहाँ पे अगर मैं ट्रांसलेशनल मोशन के कारण एनर्जी देखता हूँ, राइट, ट्रांसलेशनल मोशन के कारण केवल एनर्जी देखी जाए तो एफ की वैल्यू मैं लिख दूंगा थ्री बाई टू, राइट। और एनआरटी की जगह हम लिख सकते हैं, बिकॉज आइडियल गैस इक्वेशन है तो एनआरटी को मैं पीवी लिख सकता हूँ, राइट। तो इस इक्वेशन को इस इक्वेशन से अगर कंपेयर करें तो यहाँ पे ये जो ई है ये क्या है, ये है because of, only because of translational part of energy, right. तो यहाँ पे ऑप्शंस में हम देखें तो, बी ऑप्शन में अगर देखें only the translational part of energy because rotational energy is very small compare to translational energy, only the translational part of the energy because during collision with the wall pressure relates to change in linear momentum. The translational part of the energy because rotational energies of molecule can be either sign, uh, ये आपका बिल्कुल एब्सोल्युटली गलत है, ये आपका गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बोला है rotational energy is very small compare to, ऐसा तो नहीं होता, right. And total energy per unit volume, ये भी गलत है क्योंकि ये टोटल एनर्जी नहीं है, अभी हमने देखा ये केवल ट्रांसलेशनल पार्ट ऑफ एनर्जी है, राइट। तो यहाँ पे ऑप्शन सी अगर फिर से हम पढ़ें, right, only the translational part of the energy, ये तो हम प्रूव कर चुके हैं ये जो एनर्जी है केवल ट्रांसलेशनल पार्ट ऑफ एनर्जी है, राइट। और because during collision with the wall pressure relates to change in linear momentum. Basically जो प्रेशर आता है कंटेनर के अंदर वो क्यों आता है, क्योंकि जो भी मॉलिक्यूल है उसका जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट है सरफेस से वो जब चेंज होता है, राइट, उसके कारण जो मोमेंटम चेंज आता है, राइट, उसी के कारण फोर्स आता है और उसी के कारण प्रेशर पिक्चर में आ जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, राइट। तो C option is absolutely correct. और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चला जाए। Alright, so question number eleven, in a diatomic molecule the rotational energy at a given temperature. तो रोटेशनल एनर्जी को हमें डिस्कस करना है, तो उससे पहले हम देख लेते हैं कि आ, किसी एक मॉलिक्यूल की अगर बात की जाए, किसी एक मॉलिक्यूल की बात की जाए, each molecule will have total energy F by two K T, alright. और यहाँ पे डायटोमिक की बात की जाए तो एफ हो जाएगा फाइव, जिसमें थ्री होता है ट्रांसलेशनल मोशन के कारण एंड टू होता है बिकॉज ऑफ रोटेशनल मोशन के कारण, राइट। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो एनर्जी because of translational motion अगर निकालूं मैं वो हो जाएगा three by two K T, and energy because of rotational motion अगर निकाली जाए तो वो हो जाएगा two by two K T, right. तो इसका, अ, अ, बेसिकली हमें, अ, रेशियो अगर निकाल दें हम, राइट, तो E R energy because of rotational motion divided by energy because of translational motion, तो वो आपका आ जाएगा K T divided by three by two K T, तो ये आ जाता है आपका टू बाई थ्री, राइट। तो यहाँ पे अगर आप डी ऑप्शन पे फोकस करें तो rotational energy at a given temperature is two third of the translational kinetic energy of each molecule. तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका एब्सोल्युटली करेक्ट है, राइट। क्या और कोई ऑप्शन करेक्ट है? Obeys Maxwell distribution law, yes, Maxwell distribution law तो ये ओबे करता ही है, राइट, तभी तो इक्वली, uh, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है टोटल एनर्जी। तो इसमें ए ऑप्शन भी करेक्ट है, right. Have the same value for all molecules equals the translation, ये गलत हो गया आपका। अब rotational energy at a given temperature have the same value for all molecules, ऐसा तो हो नहीं सकता, राइट। तो यहाँ पे जो ऑप्शंस होंगे आपके क्वेश्चन इलेवेंथ के वो होंगे ए एंड डी, राइट। तो ये क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है। Alright, question number 11, which of the following diagrams depicts ideal gas behavior, right? So सबसे पहले हम देख लेते हैं आइडियल गैस बिहेवियर होता क्या है। PV is equal to NRT, right? ये क्वेश्चन हम लगा सकते हैं जब आइडियल गैस है। तो फर्स्ट ऑप्शन देखें, V वर्सेस टेम्परेचर का जो कर्व है इसमें, अ, प्रेशर कांस्टेंट है, राइट। तो यहाँ पे अगर प्रेशर कांस्टेंट कर दें तो V is equal to N R by P into T. तो यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन फंक्शन आता है V वर्सेस T का, विच इज़ जो कि ओरिजिन से पास होगा, राइट। तो option A is correct. Option B पे जाएं तो यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट किया हुआ है, तो अगर टेम्परेचर इसमें कांस्टेंट करते हैं तो आ जाता है PV is equal to constant, right. तो इसका जब ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो वो डेफिनेटली स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, वो एक हाइपरबोला होगा, रेगुलर हाइपरबोला, राइट। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। सी ऑप्शन की बात करें तो सी ऑप्शन में वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो फिर से इसी को यूज़ करें, इसमें वॉल्यूम अगर कांस्टेंट कर दें N R by V, right, तो ये पूरा कांस्टेंट हो गया और ये टी हो गया। तो अगेन ये प्रेशर वर्सेस टी में स्ट्रेट लाइन फंक्शन है जो कि ओरिजिन से पास होगा, तो सी ऑप्शन आपका एब्सोल्युटली करेक्ट है। यहाँ पे डी ऑप्शन में इन्होंने बोला है P V versus T curve जो होगा हॉरिजॉन्टल होगा, that is not possible, right. यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो P V is equal to, यहीं से आप लें P V is equal to N R, N R तो आपका कांस्टेंट है, राइट, टी हो गया, तो पी वी एक फंक्शन है और ये टी एक फंक्शन है, तो एक स्ट्रेट लाइन फंक्शन होना चाहिए जो कि ओरिजिन से पास होना चाहिए, राइट। तो ये ओरिजिन से पास नहीं हो रहा, तो ये डी ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया, राइट। तो यहाँ पे आपके दो ऑप्शंस करेक्ट हैं, A and C. All right, this is all about question twelfth.
Uh, question number 13, uh, when an ideal gas is compressed adiabatically, its temperature rises. All right. The molecules on the average, on an average have more kinetic energy than before. The kinetic energy increases. तो किसका रीजन हमें जानना है कि क्यों इंक्रीज होती है, राइट? थियोरेटिकल रीजन जानना है। तो यहाँ पे बेसिकली, अ, अगर मैं एक कंटेनर लेता हूँ, ठीक है, ये कंटेनर ले लिया मैंने और इस पर एक मैंने मूविंग पिस्टन लगा दिया। ये मूविंग पिस्टन है जो मूव कर सकता है ऊपर और नीचे, राइट। तो अगर मैं पिस्टन को नीचे ले जाता हूँ, राइट, अगर मैं स्लोली स्लोली पिस्टन को नीचे ले आऊँगा तो ये जो लेंथ है ना, ये लेंथ कम होती जाएगी, राइट। तो जो मॉलिक्यूल यहाँ पे हिट करते हैं, पिस्टन को हिट करेंगे, राइट, तो जिस रेट से मॉलिक्यूल पहले पिस्टन को, को पिस्टन से कोलाइड हो रहे थे वो रेट इंक्रीज हो जाएगी, राइट, क्योंकि पिस्टन नीचे आता जा रहा है। तो ये वाला जो लेंथ है ना, this length L keeps on decreasing. तो अगर ये लेंथ डिक्रीज होती जाएगी तो जो नंबर ऑफ कॉलिजन्स है, किसी भी मॉलिक्यूल की बात करें तो उस मॉलिक्यूल का number of collision with the moving wall which is piston will increase definitely, right. और वो इंक्रीज होने के कारण काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी, राइट। तो क्योंकि जितने ज़्यादा कॉलिजन होंगे उतने ही ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी, राइट। तो यहाँ पे, अ, जो ऑप्शन आपके पास है, because of collision with moving parts of the wall only, या ऑप्शन ए इज करेक्ट। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। Because of collision with the entire wall, नहीं। Because of molecules gas accelerated, acceleration तो आएगा ही नहीं पिक्चर में। Because of redistribution of energy amongst the volume molecules, not possible, right. तो इसमें ए ऑप्शन ही करेक्ट है केवल, जिसमें जो मॉलिक्यूल है उनके पास काइनेटिक एनर्जी इसलिए बढ़ गई क्योंकि कोई एक वॉल थी जिसको मैं नीचे लाता गया, जो पिस्टन है हमारे केस में उसको मैं नीचे लाता रहूँगा, तो ये जो लेंथ एल है, लेंथ एल वो कीप्स ऑन डिक्रीजिंग, और वो अगर कम होती जाएगी तो जो नंबर ऑफ कॉलिजन है मॉलिक्यूल के विद पिस्टन वॉल वो बढ़ते जाएँगे, राइट। सो ये था क्वेश्चन नंबर थर्टीन। और इसी के साथ जितने भी NCERT Exemplar के क्वेश्चंस थे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के, वो हमने सॉल्व कर लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर डाउट्स हैं आपके, कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे उन सारे कमेंट्स कर जल्द से जल्द रिप्लाई करने का। ऑलराइट, तो, अ, thank you very much, bye bye.